नमस्कार मित्रों, आज का प्लान बहुत ही शानदार ढंग से रेडी किया गया है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे संपूर्ण प्लान वास्तु अनुरूप होते हैं। आगे से जो प्लाट की जो चौड़ाई कवर की गई है वो 35 फीट कवर की गई है, सेम 35 फीट पीछे से कवर की गई है। लंबाई की बात करें तो 30 फीट इधर से कवर की गई है, कितनी? 30 फीट, और सेम 30 फीट इधर से कवर की गई है। अब दिशा की हम बात कर लेते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि बिना दिशा के वास्तु अनुरूप कोई भी निर्माण नहीं होता है, चाहे वो आपकी स्कूल हो, घर हो, फैक्ट्री हो या दुकान हो। तो सबसे पहले देखिए, इस तरफ जो दिशा आ रही है वो आपकी आ रही है पूरब दिशा। कौन सी आ रही है? ईस्ट, पूरब दिशा है। पीछे की तरफ आपकी आ रही है साउथ, आगे की तरफ आपकी आ रही है उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ। इस तरफ आपकी आ रही है पश्चिम दिशा यानी कि वेस्ट। कॉर्नर की हम बात करते हैं तो ये आपका नैऋत्य कॉर्नर हो गया है, ये आपका वायव्य कॉर्नर है, ये आपका ईशान कॉर्नर है और ये आपका अग्नि कॉर्नर है। अब जिन लोगों को नहीं पता है वास्तु क्या होता है उनको बता देते हैं कि जब आप किसी भी निर्माण को करते हैं तो अगर आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो दिशा के अनुरूप चारों तरफ दिशाएं लिखनी पड़ती है, उसी अकॉर्डिंग आपके घर का निर्माण होता है। हर तरफ की दिशा का अपना महत्व होता है, वहां पर अगर उसी अनुरूप आप कोई निर्माण करते हैं तभी आपको उसका लाभ प्राप्त होता है। 35 फीट आगे से चौड़ाई है, 30 फीट लंबाई है। कैसे निर्माण करेंगे जानते हैं। सबसे पहले आपको बता देते हैं 12 डिग्री ये प्लाट घुमा हुआ है। हमारे एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था, उसी अकॉर्डिंग प्लान रेडी किया है। ध्यानपूर्वक प्लान को समझिएगा अगर आपको रियल में घर बनाना है और वास्तु की जानकारी चाहिए तो। सबसे पहले देखिए अपना जो मेन डोर है, मुख्य द्वार यहाँ लगेगा, ठीक है। ये मुख्य द्वार लग गया आपका मेन डोर हो गया। जैसे आप अंदर एंटर करते हैं, बैठने के लिए एक सिंगल सोफा सेट यहाँ पर दिया गया है। कोई भी आपका गेस्ट आ रहा है जो अंदर जाने लायक नहीं है तो आप यहाँ पर भी बिठा सकते हैं। अब जैसे आप अंदर जाएंगे ये आर्च हो गया है। आर्च मतलब गोलाई के अंदर यहाँ पर शेप बनेगा ऐसे। उसके बाद आप जैसे एंटर करते हैं तो ये आपका क्या एरिया आ रहा है, ये पूरा एरिया आपका आ गया है लॉबी प्लस डाइनिंग, यानी कि ब्रह्मस्थान एरिया है पूरा। वास्तु अनुरूप जो आकाश तत्व होता है वो ब्रह्मस्थान माना जाता है। वहां पर किसी भी तरह का निर्माण अशुभ माना गया है तो ये पूरा आपको ओपन छोड़ना है। फिर आपको इधर एंटर करना है, यहाँ पर डोर लगेगा। ये आपका ईशान कॉर्नर के अंदर एक बेडरूम दिया गया है।
बेडरूम वास्तु के अकॉर्डिंग है, यानी कि अगर आपके घर में कोई बच्चे पढ़ने लायक आप ऑफिस वर्क करते हैं तो आप इस रूम में कर सकते हैं। कपल्स कभी भी ईशान कॉर्नर के बेडरूम में ना सोएं, वो शुभ नहीं माना जाता। यहाँ पर एक विंडो दी गई है, तो यहाँ पर एक विंडो लग जाएगी जो बाहर की तरफ ओपन हो रही है। उसके बाद में देखिए पूजा करने के लिए स्पेस हमने यहाँ पर दिया है, जैसा कि आपको बताया था चौदह डिग्री घुमा हुआ है, तो ईशान आपका ऑटोमेटिक ईशान पूर्व ईशान में आपका पूजा कर दिया गया। वेंटिलेशन विंडो आपकी यहाँ रही है। जब भी आप किसी निर्माण करें, किसी भी घर का निर्माण करें, चाहे दुकान या फैक्ट्री का करें, अच्छे वास्तुशास्त्री जो भी आपके निकटतम है उनसे नक्शा बनवाइए। घर बार बार नहीं बनता, मैं हर बार आपको बताता हूँ, लाखों रुपए इन्वेस्ट होते हैं, सही जगह लगाइए ताकि आपको भविष्य में कोई परेशानी ना हो। वास्तु आपको आर्थिक, शारीरिक रूप से, धन संबंधी रूप से और हर तरह से जीवन में सफलतादायक होता है। अब देखिए आप इधर प्रवेश करेंगे, कौन सा कॉर्नर हमने आपको बताया था, अग्नि कॉर्नर। अग्नि कॉर्नर के अंदर अग्नि से संबंधित चीजें रखनी है तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, किचन। अगर आपकी दुकान है तो आप अग्नि कॉर्नर के अंदर, अगर आपकी खाने पीने की दुकान है, कोई होटल है, अग्नि कॉर्नर में अगर आप अपनी भट्टी रखते हैं तो आपके व्यापार में और धन संबंधी जो भी आपकी दिक्कतें हो रही है वो दूर होती है और व्यापार में उन्नति होती है। एक विंडो हमने यहाँ पर दी है ताकि अच्छा वेंटिलेशन हो। अब देखिए इस तरफ आप एंटर करते हैं तो ये पूरा वाश एरिया, यानी कि कपड़े वगैरह धोने के लिए वाश एरिया दे दिया गया है। अब किचन है, यहाँ पर वाश एरिया आगे है। वाश एरिया बीच में आने के कारण यहाँ पर आप अपना आराम से लेटरिन बाथरूम लगा बना सकते हैं। अगर आप इससे एकदम चिपका के लेटरिन बाथरूम बनाते हैं तो वो वास्तु अनुरूप बहुत ज्यादा अशुभ होता है। जिन घरों के अंदर लेटरिन बाथरूम और लेट बाथ एकदम चिपके हुए होते हैं उनके अंदर बीमारियां देखने को मिलती है। खासकर घर की महिलाओं की उन्नति रुक जाती है और उनको बहुत तरह की बीमारियां और शारीरिक आर्थिक नुकसान होते हैं। तो यहाँ पर आपका लेटरिन घर होगा, यहाँ पर स्नान घर होगा, वेंटिलेशन विंडो पीछे की तरफ ओपन की गई है। अब आप इधर प्रवेश करते हैं, यहाँ पर आपका डोर लग रहा है। कौन सा कॉर्नर है, नैऋत्य कॉर्नर है। देखिए हमारा प्लान बनाने का मुख्य उद्देश्य यही रहता है कि आपको वास्तु की अच्छी जानकारी मिले। वास्तु अनुरूप अगर आप अपने घर का निर्माण करेंगे तो आपके ही बेनिफिट्स हैं, इसलिए ये वीडियो बनाए जाते हैं। पूरे यूट्यूब में इतनी जानकारी के साथ पूरा प्लान बनाकर आपको अन्य कोई भी वीडियो नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ पर आप एंटर करें तो यहाँ पर आपका नैऋत्य कॉर्नर है। वेस्ट साइड में एक विंडो दे दी गई है ताकि अच्छा वेंटिलेशन रहे। मास्टर बेडरूम है, कौन सा बेडरूम है, मास्टर बेडरूम है, मास्टर बेडरूम दिया गया है, अटैच लेट बाथ है, यहाँ पर इसका डोर लगेगा और ये बड़ा सारा बेडरूम है। अब आप इधर प्रवेश करते हैं, यहाँ पर आपकी जो पश्चिम दिशा है इस तरफ हमने क्लॉकवाइज आपकी सीढ़ियां दी है। ध्यान रखें सीढ़ियां हमने हमेशा क्लॉकवाइज। अब आप पूछेंगे क्लॉकवाइज, देखिए सीढ़ियां इधर से चढ़ती है, इधर घूमती है और इधर खुलती है, मतलब क्लॉकवाइज है। दाहिनी तरफ अगर आपकी सीढ़ी घूम रही है तो क्लॉकवाइज है, बाएं तरफ घूम रही है आपके हाथ के तो वो एंटी क्लॉक है, वो शुभ नहीं मानी जाती। सीढ़ियां आपके बच्चों की समृद्धि का सूचक होती है। अगर सीढ़ियां क्लॉकवाइज रहती है तो भी आपके घर के अंदर अच्छी उन्नति देखने को मिलती है। जिन घरों के अंदर सीढ़ियां एंटी क्लॉक होती है या वास्तु अनुरूप सही जगह पर नहीं होती, वहां पर आप विजिट करके खुद देख लें कि क्या नुकसान है। सेकंड चीज है कि ईशान कॉर्नर के अंदर आपके लेटरिन बाथरूम बना है, यहाँ पर सीढ़ी बनी है, तो आपके आसपास गली मोहल्ले में अगर किसी के घर में ऐसा है तो एक बार आप विजिट करें, उन घरों में क्या परेशानी है आप खुद देख पाएंगे। तो यहाँ पर आपकी सीढ़ियाँ, फिर आप इधर एंटर करते हैं तो यहाँ पर डोर है। यहाँ पर आपका मास्टर बेडरूम ही यह दिया गया है, बड़ा बेडरूम है, अटैच इसके अंदर लेट बाथ दिया गया है, ठीक है। बड़ा सारा बेडरूम रहेगा, वायव्य कॉर्नर का बेडरूम है, एक विंडो आपकी फ्रंट में खुल जाएगी। टोटल फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीन बेडरूम दिए गए हैं। बैठने के लिए सिट आउट एरिया है, बड़ा सारा आपका लॉबी और डाइनिंग एरिया दिया गया है। डाइनिंग टेबल लग जाएगी आराम से, आपका सिंगल सोफे वगैरह यहाँ पर लग जाएंगे। अगर आप ऐसे एल में सोफे लगाना चाहें तो भी लग जाएंगे। लेट बाथ कॉमन अलग दिए गए हैं, दोनों रूम में अटैच लेट बाथ दे दिए गए हैं, किचन दिया गया है। तो देखिए पैंतीस बाई तीस के अंदर इससे शानदार प्लान आपको नहीं मिलेगा। वास्तु का ध्यान रखें, अगर आप चाहते हैं प्रॉपर तरीके से वास्तु अनुरूप पूरा कंप्यूटराइज वर्क करवाना तो आप हमारे व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। पूरा वास्तु अनुरूप वर्क होता है। मैं वास्तुशास्त्री आनंद शर्मा, पूरा आगे का एलिवेशन डिजाइन वगैरह सारा वर्क भी किया जाता है। आपकी जो रिक्वायरमेंट है उस अकॉर्डिंग आप संपर्क कर सकते हैं। घर बार बार नहीं बनता, प्रॉपर तरीके से वर्क करवा के अपने घर का निर्माण करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय श्री कृष्णा।